आज इस वीडियो में जानेंगे कि आप SBI security ऐप में अपने बैंक अकाउंट से फंड लोड कैसे करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं, शेयर मार्केट में ट्रेड करने के लिए आपको SBI security ऐप में अपना फंड लोड करना होता है। आप देखिए, सबसे पहले आप SBI security ऐप को ओपन करेंगे और सबसे ऊपर यहाँ पे आएंगे, थ्री डॉट पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे लिमिट्स पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए हमारे जो फंड है वो ज़ीरो है, यानी हमारा जो SBI security का वॉलेट बैलेंस है वो ज़ीरो है। अब यहाँ पे लोड करने के लिए आपको यहाँ पे थ्री डॉट पर क्लिक करना है। अब आपको दूसरे नंबर पर होल्ड रिलीज फंड पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए ट्रांसफ़र, रिलीज, विड्रॉल कई सारे ऑप्शन मिलेंगे। तो आपको यहाँ पे ट्रांसफ़र वाले पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे उसके नीचे आएंगे तो यहाँ पे इंटर अमाउंट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे और आप कितना अमाउंट लोड करना चाहते हैं वो अमाउंट यहाँ पे डालेंगे। जैसे मैं पंद्रह हज़ार रुपये लोड करके दिखाने वाला हूँ तो मैं पंद्रह हज़ार रुपया डाल दिया और उसके नीचे आपका यहाँ पे बैंक अकाउंट दिखता है और उसके नीचे आएंगे तो यहाँ पे यूपीआई और नेट बैंकिंग दो ऑप्शन के माध्यम से आप जो है फंड लोड कर सकते हैं SBI security ऐप में। तो जैसे मैं नेट बैंकिंग से बताने वाला हूँ तो यहाँ पे मैं नेट बैंकिंग पर क्लिक किया और उसके नीचे यहाँ पे ट्रांसफ़र फंड पर क्लिक करना होगा। जैसे आप ट्रांसफ़र फंड पर क्लिक करेंगे तो आपको थोड़ा वेट करना है। वेट करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से देखिए आएगा। यहाँ पे देखिए आपको यूजर आईडी और पासवर्ड यहाँ पे दोनों आपको डालना हो डालना होगा। जो भी आपका यूजर आईडी पासवर्ड होगा वो डाल देंगे। डालने के बाद सबसे नीचे यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने अगला ऑप्शन इस प्रकार से आएगा। देखिए यहाँ पे कुछ डिटेल दिखेंगी और उस सबसे नीचे यहाँ पे कंफर्म का ऑप्शन मिलेगा, तो उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन फिर इस प्रकार से आएगा। तो यहाँ पे आपको सारी डिटेल फिर से दिखेंगी कुछ, और इसके बाद सबसे नीचे हाई सिक्योरिटी पासवर्ड यहाँ पे जो लिखा हुआ है उसके नीचे आपको देखिए बैंक द्वारा एक ओटीपी आपको तुरंत आ जाएगा आपके मोबाइल में, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डालना होगा। जैसे आप ओटीपी डाल के नीचे कंफर्म पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपका जो फंड है SBI security ऐप में देखिए यहाँ पे लोड हो जाएगा। देखिए पेमेंट सक्सेसफुल, और आपको कुछ नहीं करना, थोड़ा वेट करना है। वेट करने के बाद देखिए यहाँ पे आपका फंड लोड हो जाएगा इस प्रकार से, जैसे मेरा फंड लोड हो गया है। अब आपको देखिए देखने के लिए लिमिट पर फिर क्लिक करके आप अपने फंड को दोबारा से भी इस प्रकार से देख सकते हैं SBI security ऐप में, और यहाँ से ट्रेड वगैरह ले सकते हैं। यह वीडियो सिर्फ एक एजुकेशन पर्पज़ से है। अगर आप शेयर मार्केट से किसी भी कंपनी का शेयर सेल या बाय करते हैं या एफ में ट्रेड करते हैं तो उसके जवाबदेह आप खुद होंगे, मैं या मेरा चैनल इसका जवाबदेह नहीं होगा। अगर आपको ये सारी जानकारी अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।